आज की Remedy आपके कलर को फेयर करेगा, दाग धब्बों को रिमूव करेगा और इन सर्दियों में आपकी स्किन को ड्राई होने से बचाएगा। आपकी स्किन बिल्कुल स्मूथ और ग्लोइंग हो जाएगी इस फेस पैक से।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं Anshu वेलकम करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल naturalbeautywithanshu में। तो फ्रेंड, आज की जो Remedy है वो विंटर स्पेशल है। सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और ऐसे में हमारी स्किन बिल्कुल रूखी सूखी दिखाई देती है, ज़रा सा भी ग्लो नहीं रह जाता है हमारे फेस पे। डेड सेल्स की समस्या तो बहुत ज़्यादा हो जाती है सर्दियों में, जैसे मुल्तानी मिट्टी हो गई, मुलेठी हो गया, चंदन पाउडर हो गया, एलोवेरा जेल हो गया। मोस्टली ये सब चीज़ें हम हर Remedy में कुछ ना कुछ तो ज़रूर यूज़ करते हैं, लेकिन वही होता है कि मौसम के हिसाब से हम कुछ चीज़ें इसमें एक्स्ट्रा ऐड करते हैं और इसमें से कुछ हम स्किप कर देते हैं। जिस तरह से हमारी स्किन को जब ज़रूरत रहती है उसी हिसाब से हम यहाँ पे Remedy तैयार करते हैं और उसे अपने फेस पे अप्लाई करते हैं। तो अगर आपके फेस पे एक्ने पिंपल्स की समस्या है, ये दाग धब्बे हैं, डार्क स्पॉट है, पिगमेंटेशन के निशान है, तो इस Remedy से वो सब भी रिमूव होंगे। और यहाँ पे हमने एलोवेरा जेल का इस्तेमाल किया है। तो एलोवेरा जेल से हमारी स्किन हाइड्रेट होती है और सर्दियों में स्किन का हाइड्रेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो फिर हमारी स्किन बिल्कुल रूखी सूखी लगती है और डेड सेल्स की समस्या बहुत ज़्यादा हो जाती है सर्दियों में। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि हमें Remedy बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आपको इसे वन वीक कंटिन्यू अप्लाई करना है। जब आपकी स्किन नॉर्मल हो जाएगी तो आप इसे हफ्ते में एक या दो बार अप्लाई करेंगे तो उतना भी इनफ होगा, लेकिन इसे स्टार्टिंग में आपको वन वीक तक कंटिन्यू अप्लाई करना है। एक या दो बार अप्लाई करके आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है।
तो Remedy बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एलोवेरा की लीफ। अगर आपके पास प्लांट नहीं है तो आप यहाँ पे जो मार्केट वाला एलोवेरा जेल रहता है वो भी ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप प्लांट का ही एलोवेरा जेल लें। तो इसको मैं टू पीसेस में कर ले रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें नहीं यूज करना है, बस थोड़ा सा ही लगेगा। आज की जो Remedy है उसके दो स्टेप है। तो इस तरह से मैं इसको कट करके ऊपर का पार्ट निकाल दे रही हूँ और इस पे हमें ऐड करना है कॉफ़ी। और अगर आपके पास प्लांट नहीं है एलोवेरा का तो आपको एक चम्मच एलोवेरा जेल लेना है और एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर लेना है। तो इस पे मैं एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर रख दे रही हूँ और दो से तीन मिनट के लिए मैं इसे साइड में रख दूँगी। ये बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तब तक हम सेकेंड Remedy तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ चावल का आटा। चावल का आटा नेचुरल स्क्रब का काम करता है। और उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड की हूँ एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी। और यहाँ पे हमने लिया है आधा चम्मच के करीब ये नीम पाउडर है। अगर आपके पास नीम पाउडर नहीं है तो पत्तियाँ मिलती है तो उसे भी सुखा के आप उसका पाउडर बना के स्टोर करके रख सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन से चार चम्मच रो मिल्क, क्योंकि हमने यहाँ पे चावल का आटा लिया है तो इसमें थोड़ा सा रो मिल्क आपको ज़्यादा ऐड करना पड़ेगा, नहीं तो ये ड्राई हो जाएगा, स्मूथ सा पेस्ट नहीं बनेगा। आप देखते होंगे कभी कभी अगर आप चावल का आटा गूँथते हैं तो जो गेहूँ का आटा रहता है उसके मुताबिक चावल के आटे को गूँथने में आपको ज़्यादा पानी ऐड करना पड़ता है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और उसके बाद मैंने फेस को पानी से वॉश किया है और जो हमने फर्स्ट रेमेडी तैयार करके रखा था एलोवेरा कॉफ़ी का, उससे हमें मसाज करना है कम से कम दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से। वैसे तो हमने जो सेकेंड रेमेडी तैयार की उसमें भी हमने चावल का आटा ऐड किया है तो उससे भी हमारे फेस के जो डेड सेल्स होते हैं, ओपन पोर्स के अंदर जो गंदगी होती है, ये सब रिमूव होगी चावल के आटे से भी और सेम कॉफ़ी से भी। तो येलो वेरा का इस्तेमाल आपको सर्दियों में ज़रूर करना है, क्योंकि येलो वेरा जो है हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, नमी बना के रखता है और सर्दियों में हमारी स्किन में नमी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो डेड सेल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो मसाज हमारा कंप्लीट हो गया था, दो से तीन मिनट हो गया। अब मैं यहाँ पे पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ, जो हमने सेकेंड रेमेडी फेस पैक बना के रखा था उसे पूरे फेस पे अप्लाई करना है और इसे हमें रखना है 10 से 15 मिनट तक। जब ये ड्राई हो जाएगा तो डायरेक्ट हमें इसे पानी से वॉश नहीं करना है। जब आप इसे रिमूव करेंगे तो हल्का सा अपने हाथों में पानी लेके और मसाज करते हुए आपको इसे रिमूव करना है। इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है आप सभी को। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है इस टाइम पे तो जो सेकेंड रेमेडी हमने फेस पैक रेडी करके रखा था उसमें आप तीन से चार ड्रॉप बादाम ऑयल या ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल तीनों में से कोई भी ऐड कर सकते हैं। उससे आपकी स्किन अच्छी हो जाएगी, स्मूथ हो जाएगी। वैसे तो हमने यहाँ पे एलोवेरा का इस्तेमाल किया है, रो मिल्क का इस्तेमाल किया है, इससे भी हमारी स्किन बहुत अच्छी होने वाली है, ग्लोइंग होने वाली है, स्मूथ होने वाली है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो आपको जो हमने सेकेंड रेमेडी रेडी की है फेस पैक, उसमें आपको एक चम्मच आलू का जूस ऐड करना है, क्योंकि आलू का जूस हमें बहुत ही फास्ट रिजल्ट देता है, दाग धब्बों को बहुत जल्दी रिमूव करता है। तो फेस पैक पूरे फेस पे अप्लाई करने के बाद मैं नेक एरिया पे भी अप्लाई कर रही हूँ। आप लोगों को भी बोलती हूँ कि जब भी कोई रेमेडी आप अप्लाई करते हैं तो नेक एरिया पे भी अप्लाई कीजिए, नहीं तो आपके फेस की स्किन ग्लोइंग हो जाती है, फेयर हो जाती है और नेक एरिया उसी तरह से रह जाता है। फेस पैक रिमूव करने के बाद मैं यहाँ पे जो हमने एलोवेरा का एक टुकड़ा रखा था उससे मैं पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ, मसाज कर रही हूँ एक से दो मिनट तक, जिससे कि हमारे स्किन के अंदर अच्छे से ऑब्जर्व हो सके। और इसे हमें रिमूव नहीं करना है, आपको पानी से वॉश नहीं करना है, ऐसे ही छोड़ देना है। ये हमारी स्किन को हाइड्रेट करेगा।
तो आई होप फ्रेंड आज की जो रेमेडी है आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी ये रेमेडी। और अगर आपने चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आइकन के साथ में, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेमेडी शेयर करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं एक ऐसे यूजफुल रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।